प्लीज़ वीडियो को अंत तक देखें और लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें।
नमस्कार। आमतौर पे महिलाएं काफ़ी परेशान होती है जब प्रेगनेंसी हो जाती है, काफ़ी कंफ्यूज भी रहती हैं क्योंकि उनको पेरेंट्स से कुछ भी सलाह मिलता है, उनकी दोस्त कुछ बताती हैं, डॉक्टर्स कुछ बताते हैं, नेट से कुछ चेक करके जानकारी लेती हैं, तो वो काफ़ी परप्लेक्स्ड होती हैं कि आखिर क्या करें जो मेरा सब कुछ सही रहे, क्या दवाई लें, कब चेकअप कराएं। तो आपके लिए मैं बहुत संक्षेप में मैं बताना चाहूँगी कि दवा क्यों ज़रूरी है सब, क्योंकि पहले तो दवा लोग नहीं लेते थे, ठीक है, लेकिन पहले का खाना बहुत अच्छा होता था और लोग बैलेंस डाइट लेते थे अनोइंगली ही, उनको पता नहीं था, लेकिन फिर भी वो अपने खाने में फल, दूध, सब्जी सब अच्छे से लेते थे और अच्छे से डाइट लेते थे। तो हम, मुझे लगता है कि इसलिए शायद उनको अलग से ज़रूरत नहीं पड़ती थी, लेकिन जानकारी भी नहीं थी और डॉक्टर्स की भी कमी थी। लेकिन अभी तो वक्त वैसा नहीं है, आपको सारी जानकारी मिलती है और आप लोग आपस में शेयर भी करते हो, लेकिन सबसे ज़रूरी है कि जो जानकारी आपको मिलती है वो सही जानकारी होनी चाहिए। तो आ, मैं पहले दवा के बारे में बता दूं, दवाइयाँ क्यों ज़रूरी है। कई बार ये भ्रांति है कि डॉक्टर दवा खिला देती हैं और दवा खिलाने के बाद जो है बच्चा बहुत हेल्दी हो जाता है, फिर उनको सिजेरियन करती हैं, सिजेरियन बोल देती हैं। ये बिल्कुल ही भी गलत है, क्योंकि अगर बच्चा आप सही पोजीशन पे है तो साढ़े चार के जी का भी बच्चा नॉर्मल हो सकता है और सिर्फ डेढ़ के जी के बच्चे के लिए भी सिजेरियन की ज़रूरत पड़ सकती है। तो क्यों खिलाना है दवाई? तो फॉलिक एसिड जो है ये बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि ये आपके जो गर्भस्थ शिशु है उसके बनावट के बनावट के लिए ज़रूरी है। ये जो कभी-कभी बनावट का दोष होता है ना, ये फॉलिक एसिड डेफिशिएंसी के ही चलते होता है। तो इसलिए हम लोग सलाह देते हैं कि अब जब आप प्लानिंग कर रहे हो प्रेगनेंसी के लिए तो आप तीन महीने पहले से ही डॉक्टर से सलाह लो कि मैं आप चाहती हूँ कि मेरा बच्चा हो, और उस समय हम लोग फॉलिक एसिड, कैल्शियम और बी कॉम्प्लेक्स ये देते हैं। साथ में हम लोग देते हैं कि आप स्ट्रेस फ्री लाइफ अपना जियो, एक रूटीन लाइफ हो, थोड़ा एक्सरसाइज हो, टाइम से खाना खाओ, आपस में कॉर्डियल रिलेशन हो, घूमने फिरने जाओ, ताकि एक माहौल अच्छा हो, आपका मन अच्छा हो और स्वस्थ आप रहें, ताकि वह स्वस्थ शरीर में गर्भस्थ शिशु जब आएगा तो उसके लिए अच्छा रहेगा। जब प्रेगनेंसी कंफर्म हो गया, पॉजिटिव हो गया, आप फर्स्ट ट्राइमेस्टर में दिखाने आते हो, तो उस समय जो भी हम लोग जांच करते हैं, इसके अलावा हम लोग दवा देते हैं। दवा में मेनली फॉलिक एसिड होता है। ये फॉलिक एसिड तो मैंने बताया कंजेनिटल मालफॉर्मेशंस के लिए ज़रूरी है, वो बनावट के दोष को रोक रोकता है। साथ में जो टिश्यू बहुत जल्दी जल्दी डिवाइड करते हैं उसके लिए भी उसके लिए ज़रूरी है फॉलिक एसिड। दूसरा जो मुख्य चीज़ है कैल्शियम। कैल्शियम हमारे खाने में भी मौजूद है, जैसे कि हम लोग अगर दूध पीते हैं अच्छे से या छोटी मछली खाते हैं तो कैल्शियम उसमें मिलता है। लेकिन अभी हमारा ज़रूरत बढ़ गया और खाना हम कम खा पा रहे हैं क्योंकि मैं वोमिटिंग हो रही है, तो कैल्शियम हम लोग देते हैं। कैल्शियम उसके लिए ज़रूरी है। साथ में कैल्शियम लेने से आपका सारा आपके बोन को सपोर्ट मिलता है। साथ में जो प्रेगनेंसी में कभी-कभी ब्लड प्रेशर बढ़ने का डर होता है, प्रीक्लेम्पसिया का चांसेस होता है, वो कम हो जाता है।
आयरन की गोलियां हम लोग बोलते हैं लेने के लिए, लेकिन कैल्शियम और आयरन की गोली को अलग अलग लेना, सेपरेट लेना। आयरन की गोली आप बेड टाइम ले सकते हो, एम्प्टी स्टोमक ले सकते हो, लेकिन चाय और जूस के साथ जनरली नहीं लेना चाहिए, खाने के साथ नहीं लेना चाहिए और कैल्शियम और आयरन की गोली को एक साथ नहीं लेना चाहिए। तो आयरन की गोली यूजुअली हम लोग बोलते हैं कि फोर्टीन वीक्स के बाद लें, क्योंकि उसके पहले थोड़ी वोमिटिंग टेंडेंसी होती है और आयरन से भी वोमिटिंग टेंडेंसी होती है, तो इसके लिए होता है। और कभी-कभी कैल्स कभी पेशेंट शिकायत करते हैं कि उनको कब्जियत हो जाता है, तो कब्जियत के लिए वो हरी सब्जियां, फल ये सब लें। इसके अलावा दवा की ज़रूरत नहीं होती। कभी-कभी वोमिटिंग की अगर होती है ज़्यादा तो वोमिटिंग के लिए हम लोग देते हैं दवा। अगर पेट में दर्द हो रहा है तो उसके लिए भी एनाल्जेसिक दे सकते हैं। कहीं दांत दर्द, सिर दर्द, कमर दर्द ये सब होता है तो पैरासीटामोल आप ले सकते हो। उसी तरह अगर आपको कभी सर्दी खांसी बुखार हो गया या लूज मोशंस हो रहा है या फिर यूटीआई हो गया तो उसके अकॉर्डिंगली आप डॉक्टर के पास जाएंगी तो हम लोग जो भी ज़रूरत की दवा होती है वो देते हैं, लेकिन हम लोग चाहते हैं कि आप कम से कम दवा का सेवन करो। एक बात और, अगर आप पहले से कोई दवा ले रही हैं तो उसकी जानकारी ज़रूर डॉक्टर को दें, क्योंकि अगर आप थायराइड की दवा ले रही हैं तो अभी आपका थर्टी परसेंट डोज बढ़ाना होगा थायरोक्सिन का। और अगर आप ब्लड प्रेशर की दवा ले रही थी तो कौन सी दवा ले रही थी उसे चेंज करने की ज़रूरत पड़ सकती है। और अगर आप एपिलेप्सी की दवा ले रही थी तो उसकी भी दवा चेंज होगी। तो इसलिए आप अपने डॉक्टर से खुलकर अपने बारे में बताएं, अगर पहले की पर्ची हो वो भी ज़रूर लेके जाएं। अब आती है बात वैक्सीनेशन की। वैक्सीनेशन तो आप जानते ही हो, वैक्सीनेशन बहुत ही ज़रूरी है, इम्यूनिटी बूस्टर है, आपको बीमारी से बचाता है। कोविड में आप लोगों ने देख ही लिया, जिन लोगों ने कोविड वैक्सीन लिया उनके लिए बीमारी या तो हुई नहीं या फिर उनकी सिवियरिटी कम रही। बीसीजी हम लोग देखते ही हैं, बीसीजी के कारण से बच्चे सुरक्षित हैं, अभी पोलियो से सुरक्षित है, पोलियो का उन्मूलन ही हो चुका है। इसलिए वैक्सीन के बारे में ज़रूर जानना है। तो प्रेगनेंसी के पहले तीन महीने में हम लोग एक देते हैं टीडी, टिटनेस और डिप्थीरिया का वैक्सीन होता है, और फोर टू सिक्स वीक के बाद फिर उसी को रिपीट करते हैं। तो दो वैक्सीन हम लोगों को लेना चाहिए। और तीसरे तिमाही में नियर टर्म मतलब छत्तीस वीक के आसपास हम लोग देते हैं T dab vaccine. T dab vaccine है टिटनेस, डिप्थीरिया और पर्टुसिस। पर्टुसिस मतलब हुपिंग कफ। तो ये तीनों से बचने के लिए ये वैक्सीन होता है और ये इसलिए ज़रूरी है जो विंडो पीरियड है, जैसे बेबी आपका पैदा हुआ और उसको वैक्सीनेशन सिक्स वीक के बाद लगेगा, छः हफ्ते के बाद लगेगा। तो ये छः हफ्ते वाला जो फेज है, कई बार देखा गया कि बच्चे इसी में बीमार हो जाते हैं, उन्हें निमोनिया हो जाता है, उन्हें मेनिंजाइटिस हो जाता है और कई बार बच्चा मर भी जाता है। तो देखा गया कि अगर ये वैक्सीनेशन हम लोग दें तो उसको प्रोटेक्शन मिल सकता है। इसके अलावा जो न्यू ये न्यूमोकॉकल वैक्सीन है या फ्लू की वैक्सीन है, कई बार होता है कि बहुत बार सीजन चेंज होते ही पेशेंट का तबीयत ख़राब हो जाता है, उसके कारण से भी बच्चे के लिए परेशानी हो सकती है, मदर के लिए परेशानी हो सकती है। तो फ्लू वैक्सीन भी हम लोग लास्ट सेमेस्टर में देते हैं। तो हर प्रेगनेंसी में आप एक फ्लू वैक्सीन, एक टी डैप वैक्सीन ये ज़रूर से ज़रूर से लें। इसके अलावे आप हेपेटाइटिस बी की वैक्सीन अगर पहले ले चुके हैं तो ठीक है, नहीं ले चुकी हैं तो आप ले सकते हो प्रेगनेंसी में सेकेंड मंथ के बाद, थर्ड मंथ के बाद।
कैंसर सर्विक्स की एक वैक्सीन है, अभी काफ़ी पॉपुलर, जो हम लोग बोलते हैं पेशेंट को लेना है, लेकिन प्रेगनेंसी में नहीं लेना है। अगर आपने पहले इसका डोज लिया हुआ है एक, तो आप आफ्टर डिलीवरी उसको कंप्लीट कर सकते हो। कभी-कभी कुत्ता काट लिया अगर, तो रेबीज़ वैक्सीन सेफ़ है, आप ले सकते हो। जो लाइव वैक्सीन है वो हम लोग मना करते हैं, लेकिन रेबीज़ की वैक्सीन ले सकते हो आप। मौसम का वैक्सीन जो पड़ता है, जैसे कोविड वैक्सीन सेफ था, कोविड वैक्सीन को आपको आपने लिया होगा या लेना है अगर ज़रूरत पड़ने से, तो ये वैक्सीनेशन ज़रूरी है आपके लिए। तो ये वैक्सीनेशन आपको जानकारी भी होनी चाहिए और लेनी चाहिए। और कभी कुछ परेशानी होती है तो ज़्यादातर आपको अपने डॉक्टर से कंसल्ट करके ही सलाह लेनी चाहिए। और ये जितनी भी मेडिसिन या वैक्सीन्स हैं आपके बच्चे के लिए हैं, आपकी सेफ्टी के लिए हैं। आप स्वस्थ रहें, आपका हीमोग्लोबिन सही रहे, डिलीवरी के टाइम आप पॉजिटिव वाइब ले सकें और आपकी इम्यूनिटी अच्छी रहे। ये सारे डाइट का मॉडिफिकेशन, वैक्सीनेशन, उसके बाद जो मेडिसिन्स हैं, ये सारे उसी के लिए। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।
बहुत प्रॉब्लम हुआ, बहुत कष्ट हुआ हमको नौकरी करने में कि कोई घर से नहीं निकलने देता था कि नहीं करने देंगे, तुमको मार कर ख़त्म कर देंगे। गाँव वाला सब बस पर नहीं चढ़ने दिया, ट्रेन पर नहीं चढ़ने देता था। मेरा भाई छोटा था, दस साल का, वो एगो छुरा लाया, बोला कि मेरी बहन को जो करेगा कुछ तो उसको हम भी यही छुरा भोंक देंगे।